हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का पीडब्ल्यू OnlyIAS संभव बैच में, UPSC Sambhav batch, NCERT series old edition, professor Ramsharan Sharma, प्राचीन भारत, एंशिएंट इंडिया। और आज के इस सेशन में हम लोग आपस में डिस्कस करने जा रहे हैं एनसीईआरटी ओल्ड एडिशन का चैप्टर नंबर टू और चैप्टर नंबर थ्री, सेकंड और थर्ड चैप्टर, जो कि संबंधित हैं इतिहास का पुनर्निर्माण से और प्राचीन काल के आधुनिक लेखक, यानी कि आधुनिक काल में जब इतिहास लेखन किया गया, प्राचीन भारत के ऊपर जब इतिहास लेखन किया गया, तो इतिहासकारों ने जो लेखन किया, हिस्ट्री राइटिंग किया, तो वो किस तरह से हिस्ट्री राइटिंग किया उन्होंने? क्या उन्होंने अर्थव्यवस्था को आधार बनाया इतिहास लेखन के लिए, आर्थिक पक्ष पे ज्यादा ध्यान दिया, या राष्ट्रवादी दृष्टिकोण, वो जो नेशनलिस्टिक अप्रोच है ना, कि अंदर में राष्ट्रवादी भावना है और राष्ट्रवादी भावना के तहत इतिहास लेखन किया गया, या फिर वो इतिहास लेखन जो राजा रानी लोगों का नहीं था, जो संबंधित था किसानों के ऊपर लेखन किया गया, ठीक है, मजदूरों पर, स्त्रियों की दशाओं पर लेखन किया गया। तो इतिहास लेखन जब प्रारंभ किया गया आधुनिक काल में प्राचीन भारत पर, तो प्राचीन भारत पर इतिहास लेखन कई प्रकार से किया गया। कई बार दृष्टिकोण में अर्थव्यवस्था हावी हुई, तो हमने कहा कि यह तो मार्क्सिस्ट अप्रोच है, मार्क्सवादी दृष्टिकोण है कि हर चीज का कारण कहां ढूंढा जाए, अर्थव्यवस्था में ढूंढा जाए, या इतिहास लेखन का राष्ट्रवादी दृष्टिकोण कि हर एक घटना को हम किस नजरिए से देखें और लिखें, राष्ट्रवादी नजरिए से देखें और लिखें, या फिर इतिहास लेखन का नीचे से दृष्टिकोण, नीचे से ऊपर की तरफ देखना, सबऑल्टर्न स्टडीज बोलते हैं इसको, subaltern studies and history writing, के जब इतिहासकार राजा रानी मंत्रियों और बड़े-बड़े लोगों पर, योद्धाओं पर नहीं फोकस करते हैं, जब वो फोकस करते हैं मजदूरों की दशाओं पर, दासों की क्या स्थिति थी, स्त्रियों की क्या स्थिति थी, अनटचेबल्स या अछूतों के साथ किस प्रकार का व्यवहार किया जाता था, तो इतिहास लेखन प्रारंभ किया गया। आधुनिक काल में प्राचीन भारत पर इतिहास लेखन किया गया। लेकिन दोस्तों हमें यहां एक चीज ध्यान में रखना होगा, इतिहास लेखन के पूर्व।
पहले यह महत्वपूर्ण बात है कि इतिहास का पुनर्निर्माण, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द पास्ट, इतिहास का पुनर्निर्माण कैसे किया गया है, उसके बाद हम इस पहलू पे आएंगे कि इतिहास लेखन आधुनिक काल में प्राचीन भारत पर किस प्रकार किया गया है। तो हम यहां पे अध्याय संख्या में थोड़ा परिवर्तन कर रहे हैं अपने पढ़ने के सुविधा के लिए, और चैप्टर नंबर तीन को पहले डिस्कस कर रहे हैं और उसके बाद लास्ट में डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर टू को। तो पहले हम ये देखते हैं कि इतिहास का पुनर्निर्माण कैसे किया गया। जैसे देखिए कि जैसे मैं इसको आम तरीके से समझ, समझाता हूं आपको कि जैसे कोई अपराध हुआ, मान लेते हैं किसी का मर्डर हो गया, और जब मर्डर होता है ना तो इन्वेस्टिगेशन होता है, अन्वेषण होता है, और कई बार आप देखिएगा कि जो पुलिस होती है वो मर्डर का सीन फिर से रिक्रिएट करती है। रिक्रिएट, यहां डेड बॉडी पड़ी है, यहां से तुम गोली चलाओ, वहां से गोली चली होगी, ये एंगल होगा, ऐसे डेड बॉडी गिरी या डेड बॉडी ऐसे गिरी, कहां चोट लगा, क्या हुआ, कोई था कमरे में कि नहीं था, गुलदस्ता गिर गया, क्या हो गया, तो ये सारा होता है, सीन रिक्रिएट किया जाता है। बिल्कुल उसी तरह से हिस्टोरियंस क्या करते हैं, इतिहासकार क्या करते हैं, पुराने जमाने में जो घटनाएं घटी होंगी उनका रिक्रिएशन किया जाता है, सीन या वो सारी चीजें रिक्रिएट की जाती हैं। तो इतिहास का पुनर्निर्माण करना पड़ता है। ये बिना बात यूं ही नहीं पता चल जाता कि सम्राट अशोक हुआ करते थे जिन्होंने धम्म की नीति चलाई थी, बड़े महान सम्राट हुए। या पहली पहली बार नगरीकरण हमारे देश में, भारतीय उपमहाद्वीप में साढ़े चार हजार साल पहले हुआ, जिसे हम इंडस वैली, सिंधु घाटी की सभ्यता नाम देते हैं। तो सिंधु घाटी की सभ्यता थी, ये कैसे पता चल रहा है? इसको हमने रिक्रिएट किया है। तो जब इतिहासकार लोग इतिहास का पुनर्निर्माण करते हैं तो वो उस जमाने की सारी दशाओं को एक बार फिर से हमारे और आपके लिए रिक्रिएट करते हैं, पुनर्निर्माण करते हैं। तो पहले आज के इस सेशन में हम ये देख रहे हैं कि इतिहास का पुनर्निर्माण कैसे किया जाता है, और फिर तब देखेंगे कि पुनर्निर्माण जब हो जाता है तो उस पे आधुनिक काल के इतिहासकार प्राचीन काल की घटनाओं पर लेखन कैसे करते हैं, उसका ऑब्जर्वेशन कैसे करते हैं कि क्या दृष्टिकोण हावी होता है। जब भी हम किसी चीज को देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, समझते हैं, तो हमारे अंदर की चीजें बाहर आती हैं। हमारे हो सकता हो हमारे कुछ बायसनेस बाहर आए, हमारे पूर्व अवधारणाएं हमारे आड़े आए, तो कई बार हमारा दृष्टिकोण हमारा दृष्टिकोण हावी होता है ना, हमारी सोच हावी होने लगती है कि अगर आप आर्थिक पक्ष पे जा रहे हैं तो आप मार्क्सवादी इतिहासकार हैं, अगर आप राष्ट्रवादी पक्ष से देख रहे हैं तो आप राष्ट्रवादी इतिहासकार हैं, या आप समाज के निचले तबके पर लिख रहे हैं तो आप सबऑल्टर्न हिस्टोरियन हुए। ये चीजें हैं। तो उन लेखन से पहले तो इतिहास का बोध हो, इतिहास पता होना चाहिए ना, और पता होने के लिए इतिहास का निर्माण, पुनर्निर्माण कर, करना पड़ता है, सीन्स रिक्रिएट करना पड़ता है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों कि इतिहासकार सीन्स कैसे रिक्रिएट करते हैं। तो एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का यूपीएससी संभव बैच में NCERT series chapter number two and three, और हम देख रहे हैं कि इतिहास का पुनर्निर्माण कैसे किया जाता है। तो आप चाहें तो हमारे साथ साथ लिखते रहिएगा और ज्यादा बेहतर रहेगा लिखते रहेंगे तो इससे कंसंट्रेशन बना रहता है हमारा, साथ साथ जब हम लिख रहे होते हैं तो, नहीं तो भटकाव आने लगता है। तो इतिहास का पुनर्निर्माण, अब जब भी कोई इतिहास का पुनर्निर्माण करने जा रहा होता है तो हवा हवाई तो पुनर्निर्माण नहीं हो जाएगा, मनगढ़ंत तो कुछ नहीं होगा, मनगढ़ंत नहीं होगा। तो जैसे विज्ञान सबूतों पर आधारित होता है ना, वैसे ही इतिहास में हमें सबूत चाहिए होते हैं, एविडेंसेस, एविडेंसेस चाहिए होते हैं, सबूत चाहिए होते हैं हमें। हमें का मतलब यहां पे इतिहासकारों से है, हमें और आपको नहीं, उन्हें सबूत ढूंढने पड़ेंगे क्योंकि सीन रिक्रिएट करना पड़ेगा। तो इतिहास में ना कई मामलों में और काफी हद तक ऑब्जेक्टिविटी होती है, वस्तुनिष्ठता होती है, पूर्ण रूप से नहीं लेकिन काफी हद तक वस्तुनिष्ठता होती है, ऑब्जेक्टिविटी। मतलब आप अपने मन से कुछ भी नहीं बोल पाएंगे, इतिहास आधारित होता है सबूतों पर। जैसे मैं आपसे एक लाइन कहता हूं कि history is not a science subject, इतिहास कोई विज्ञान का विषय नहीं है, but it can be studied scientifically, परंतु इसे विज्ञान की तरह पढ़ा जा सकता है।
इतिहास विज्ञान विषय नहीं है, लेकिन इसे विज्ञान की तरह पढ़ा जा सकता है। History is not a science subject but it can be studied scientifically. अब साइंटिफिक स्टडी करने के लिए सबूत चाहिए, सबूत चाहिए ना। और अब जो हमारे पास सबूत होते हैं वो स्रोत हैं। अब देखिए, दो तरीके के हमारे पास साक्ष्य हो सकते हैं, होते ही हैं, साहित्यिक लिटरेरी और दूसरे मुख्य रूप से पुरातात्विक आर्कियोलॉजिकल। तो we have not only literary sources but we have archaeological evidences, मतलब उत्खनन, खुदाइयों से प्राप्त वस्तुएँ जिनका परीक्षण अध्ययन करके हम निष्कर्ष निकालते हैं, या लिखित रूप से हमें कुछ मिल जाए तो हम वहाँ से पढ़ के समझ सकते हैं। <coughs> सॉरी, <coughs> तो लेकिन वो लिखित साक्ष्य में भी तो बायसनेस हो सकता है, पूर्वाग्रह हो सकता है, तो उसे भी ध्यान में रखना होता है। तो साहित्यिक और पुरातात्विक हमारे पास दो प्रकार के साक्ष्य होते हैं और हमें इन दोनों को मैच कराना होता है, इन दोनों को मिलान करना होता है। और जब मिलान कर लेते हैं तब हमारे पास एक बढ़िया वस्तुनिष्ठता आती है और हम अच्छे बेहतर तरीके से तैयार कर सकते हैं इतिहास को या उसका पुनर्निर्माण कर सकते हैं। तो पुरातात्विक में वो सब सामान होते हैं जो हमें उत्खनन से प्राप्त होते हैं। जैसे मान लीजिए उत्खनन से हमें सिक्के मिल जाएँ, या पत्थर पे लिखा हुआ कोई लेख मिल जाए, या मिट्टी के बर्तन मिल जाएँ, या कोई लकड़ी का पत्थर का बना हुआ महल मिल जाए, कुछ भी ऐसा मिल जाए, भौतिक अवशेष, मटेरियल रिमेन्स अगर हमें मिलते हैं, मटेरियल रिमेन्स, भौतिक अवशेष, तो हमें पुराने जमाने के अपने अतीत का पुनर्निर्माण करना आसान हो जाता है। और दूसरी तरफ अगर हमें साहित्यिक साक्ष्य मिल जाए तो साहित्यिक साक्ष्य और पुरातात्विक साक्ष्य का हम मिलान करके बढ़िया निष्कर्ष निकाल सकते हैं और हमारा इतिहास तब जो पुनर्निर्माण हम करेंगे वो और बेहतर होगा। तो अब आगे चलते हैं, देखिए अब साहित्यिक और पुरातात्विक साक्ष्य। अब हमारे पास हैं कुछ, देखिए इस तरह से भौतिक अवशेष, भौतिक अवशेष मिलते हैं। इनमें जैसे ये टीले हैं ना, ये टीले हैं। अब टीले में बहुत सारी चीज दफन हो सकती है, बहुत सारी चीज दफन हो सकती है, होती ही है। अब कुछ चीजें तो हमें ऐसे ही खुले में मिल जाएंगी, लेकिन ज्यादातर चीजें खुले में नहीं मिलेंगी, उसके लिए हमें खोदना पड़ेगा। यानी कि अगर टीले मिल रहे हैं तो हमें इन टीलों का उत्खनन करना होगा। इसी बात को अंग्रेजी बोल करके थोड़ा घुमाया जाता है, एक्सकवेशन बोलते हैं, उत्खनन, एक्सकवेशन। और <clears throat> वो एक्सकवेटर होते हैं जो खुदाई करते हैं। जैसे बहुत पहले एक टीला मिला, बहुत बड़ा सा टीला, आसपास के गांव वाले उस टीलों को, टीले को कहते थे कि ये भाई ये तो मृतकों का टीला है, पक्का इसमें डेड बॉडीज दफन है, माउंड ऑफ द डेड्स, या सिंधी भाषा में इसी को कहते आसपास के क्षेत्र के लोग मोहे जो दड़ो, सिंधी में मोहनजोदड़ो, और आम बोलचाल में इसी को हम मोहनजोदड़ो कह देते हैं। तो मोहनजोदड़ो का इस टीले का उत्खनन प्रारंभ हुआ ब्रिटिश काल में, उत्खनन प्रारंभ हुआ, एक्सकेवेशन शुरू हुआ और उत्खनन प्रारंभ किया 1922 में राखाल दास बनर्जी ने। राखाल दास बनर्जी भारतीय उत्खनन करता थे और उस वक्त आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल हुआ करते थे जॉन मार्शल। तो जॉन मार्शल के नेतृत्व में राखाल दास बनर्जी ने उस टीले की खुदाई प्रारंभ की और उसमें से ढेर सारे सामान निकले। ईंटों का बना हुआ स्विमिंग पूल जैसा स्ट्रक्चर निकला, पत्थरों की बहुत सारी बनी हुई चीजें निकली, मुहरें निकली, पत्थर की मुहरें निकली, मोती, नकली मोती मनके निकले, बहुत सारी चीजें निकली। और तब धीरे धीरे हम उस, उसको पढ़ के, समझ के, उसका सी फोर्टीन कार्बन डेटिंग करके अंत में हम इस निष्कर्ष पे पहुंचे कि भाई ये तो हमारा चार हजार पांच सौ वर्ष पुराना एक नगर था, नगर। और इसके एक साल पहले ही 1921 के आसपास, एक साल पहले ही एक दूसरे टीले का उत्खनन चल रहा था जिसे हड़प्पा कहा जाता था। तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दो टीले थे जिनका उत्खनन किया जाना प्रारंभ किया गया ब्रिटिश काल में। और उत्खनन से जब ढेर सारे सामान निकले तो उन सामानों का पर्यवेक्षण और अध्ययन किया गया और अध्ययन करके हमें यह समझ में आया कि अरे वाह, हमारे यहां साढ़े चार हजार साल पहले नगरीकरण हुआ था। और तब हम इस निष्कर्ष पे पहुंचे कि यह तो शानदार बात है कि हमारे यहां पहली पहली बार नगरीकरण हुआ था। तो हमें तमाम साक्ष्य मिले, ये आर्कियोलॉजिकल थे, आर्कियोलॉजिकल थे, किताबें नहीं मिली, हां लिखा हुआ मिला, लेकिन आप जानते हैं कि प्रथम नगरीकरण जिसे हम सिंधु घाटी या हड़प्पा और आजकल वर्तमान में एकदम हाल फिलहाल में इसको सिंधु सरस्वती सभ्यता नाम दिया गया है, और इसमें उन लोगों को लिखना आता था क्योंकि वहां से हमें मुहरें मिली हैं <clears throat> और जो मुहरें मिली हैं उन मुहरों पर कुछ जंतुओं, जंतुओं की आकृतियां उकेरी गई हैं, बनवाई गई हैं, और ऊपर में या नीचे वाले साइड में ऐसे कुछ लिखावट मिल रहा है। <clears throat> तो लेख तो हमें मिल रहा है सिंधु घाटी सभ्यता से, और ये लेख जो बने हुए हैं ये तो कहलाते हैं भावचित्र या पिक्टोग्राफ कहलाते हैं, पिक्टोग्राफ। अभी इन पिक्टोग्राफ को आज तक फिलहाल तक तो पढ़ा नहीं जा सका है, हम इसको नहीं पढ़ पाए हैं, पढ़ा नहीं जा सका है। तो बहुत सारी बातें तो हमें सिंधु घाटी सभ्यता में उत्खनन से मिल गई, है ना, आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिल गए, और जो लिखित में मिला लिटरेरी, उसको फिलहाल तक हम अभी <clears throat> अच्छे से पढ़ नहीं पाए हैं। और जब पढ़ लेंगे तो हमें और भी बातें सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में अपने प्रथम नगरीकरण के बारे में पता चल सकेंगी। तो अभी भी पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त। कौन से पिक्चर? सिंधु घाटी सभ्यता की पिक्चर अभी बाकी है, क्योंकि अभी पूरा पुनर्निर्माण नहीं हो पाया है और उसमें जो बाधा आ रही है सिंधु घाटी सभ्यता या प्रथम नगरीकरण के पुनर्निर्माण में, वो यही बाधा है, यही बाधा है कि हम इसकी लिपि को नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो <clears throat> हमें टीले मिलते हैं और टीलों का उत्खनन किया जाता है तो भौतिक अवशेष मिलते हैं, मटीरियल रिमेन्स, हमें मटीरियल रिमेन्स मिलते हैं। और जब टीले मिलते हैं ना तो उत्खनन होगा, उत्खनन किया जाएगा। अब मामला देखिए यहां पे थोड़ा टेढ़ा है। जो उत्खनन किया जाता है वह उत्खनन क्षैतिज हो सकता है और ऊर्ध्वाधर हो सकता है। क्षैतिज उत्खनन बड़े एरिया में करेंगे तो बहुत खर्चीला होगा, और हम अभी विकासशील देश हैं, हम इतना ज्यादा पैसा फंड डाइवर्ट नहीं कर सकते हैं कि इतने ढेर सारे टीले हैं भैया सबको खोदो, और वो भी हॉरिजॉन्टल क्षैतिज, क्योंकि क्षैतिज खुदाई बहुत महंगी पड़ती है। यद्यपि कि क्षैतिज खुदाई में एक फायदा यह हमें मिलता है कि यह बहुत विस्तार से हमें बातें पता देती है, पता चलता है कि ढेर सारी चीजें मिलेंगी ना तो ज्यादा अध्ययन होगा, जब ज्यादा पर्यवेक्षण और अध्ययन होगा तो ज्यादा बढ़िया निष्कर्ष निकलेगा। लेकिन समस्या यह है कि खुदाई क्षैतिज महंगी पड़ती है। और दूसरा तरीका है कि टीले का जो भी हमें मिल रहा है उसको हम ऊर्ध्वाधर खोद दें। तो ऊर्ध्वाधर जब आप खोदेंगे ना, उत्खनन करेंगे, खोदने का मतलब उत्खनन से है, आम बोलचाल में कह रहा हूं, तो वो वर्टिकल डिगिंग बोलते हैं इसको। तो ये हॉरिजॉन्टल डिगिंग है, डिगिंग मतलब खुदाई, और ये वर्टिकल डिगिंग है। तो वर्टिकल डिगिंग ना, ये आपको ज्यादा विस्तार से नहीं बताएगा, लेकिन ये आपको कालक्रम अनुसार आइडिया दे देता है संस्कृति या सभ्यताओं का, सभ्यताओं का ये आपको कालक्रम बता देगा, लेयर्स। तो यहां आपको क्या मिलेंगी, डिफरेंट लेयर्स मिलेंगी। जैसे यहां पे देखिए, सबसे ऊपर वाले में मिट्टी का चूल्हा मिल रहा है और उसके नीचे बर्तन मिल रहा है, उसके भी नीचे पत्थर की मूर्तें मिल रही हैं, उसके नीचे राख मिल रहा है, क्या ना, ऐसे करके। तो ये है ना आपको लेयर्स दे रहा है, लेयर, लेयर्स देता है। तो वर्टिकल डिगिंग सस्ता पड़ता है, मतलब सस्ता का मतलब बहुत पैसा लगता है, तुलनात्मक रूप से सस्ता पड़ता है क्षैतिज के। वर्टिकल डिगिंग में आपको कालक्रम मिलेगा।
बहुत ज्यादा सामान नहीं मिलेगा, तो यह आप विस्तार से नहीं जान पाएंगे। हां, एक निष्कर्ष पे आप पहुंच जाएंगे, लेकिन विस्तार से अगर जानना है बहुत डिटेल में तो बहुत ज्यादा पैसा खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि वो फिर हॉरिजॉन्टल डिगिंग करनी पड़ेगी। तो उत्खननकर्ता और पुरातत्वविद ये इस तरह से डिगिंग करते हैं, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। अब देखिए, जब हम डिगिंग करते हैं तो भौतिक अवशेष मिलते हैं, भौतिक अवशेष, और भौतिक अवशेष कैसे मिल रहे हैं, सड़े गले या बढ़िया, ये किस बात पर निर्भर करेगा ये आप जानते हैं, वो जलवायुवीय दशाओं पर निर्भर करेगा ना, वो क्लाइमेटिक कंडीशंस पे डिपेंड करेगा कि उस एरिया में खुदाई कर रहे हैं जहां का वातावरण शुष्क या अर्ध शुष्क है, ड्राई या सेमी एरिड, एरिड है या सेमी एरिड जोन है। जैसे राजस्थान की तरफ की खुदाई के स्थल की खुदाई करेंगे, या अगर पूर्वी उत्तर प्रदेश की तरफ खुदाई करेंगे तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में नमी की मात्रा ज्यादा है, मॉइस्चर कंटेंट मिट्टी में ज्यादा है, और राजस्थान और पूर्वी उत्तर प्रदेश की तरफ मिट्टी में नमी की मात्रा कम और बहुत कम है। तो कहां पर भौतिक अवशेष ज्यादा बचे हुए मिल जाएंगे, पूर्वी उत्तर प्रदेश बिहार में या राजस्थान की तरफ और राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश की तरफ। जाहिर सी बात है, आप ये समझ पा रहे हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश की तरफ, राजस्थान की तरफ, हरियाणा वगैरह की तरफ जो भी उत्खनन होगा वहां से सामान ज्यादा प्रिजर्व्ड, ज्यादा सुरक्षित मिलेंगे। और अगर पटना की तरफ या बनारस की तरफ खुदाई करेंगे तो मिट्टी में नमी की मात्रा ज्यादा मिलेगी, तो जो भौतिक अवशेष मिलते हैं वो सड़े गले मिलेंगे, मतलब ज्यादा सुरक्षित और संरक्षित नहीं मिलेंगे। जैसे एकदम हाल फिलहाल में अभी ये उत्खनन चल रहा है, चल रहा है, तो बागपत एक जगह है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, और वहां पर भी खास तौर पे सनौली, तो सनौली एक जगह है जहां अभी भी उत्खननकर्ता उत्खनन कर रहे हैं और लगातार वहां से सामान मिल रहे हैं। अब देखिए, सनौली के उत्खनन में हमें लकड़ी का एक रथ मिला है, रथ, रथ मिला है, और ये रथ परीक्षण करने पे समझ में आ रहा है कि भाई ये तो महाभारत काल का है, तो ये रथ कम से कम 3000 वर्ष पूर्व का है। और ये बच कैसे गया? ये इस तरह से बच गया कि नमी कम है मिट्टी में, और तो और देखिए ये धातु की तलवारें भी मिल रही हैं, तलवार, तो कांसा एवं लोहा अगर ये मिल रहा है तो ये पूरा, ये पूरा उत्खनन ये साक्ष्य दे रहा है। उत्खनन जो भी सामान मिल रहे हैं वो हम कोरिलेट कर पाते हैं कि ये भैया उत्तर वैदिक काल का प्रारंभिक चरण है, उत्तर वैदिक काल का प्रारंभिक चरण। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि उत्तर वैदिक काल के प्रारंभिक चरण में ही पांडव लोग हैं, कौरव, पांडव, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल, सहदेव, दुर्योधन, सुयोधन, सुयोधन नाम है, दुर्योधन नाम नहीं होता, सुयोधन, और दुशासन जो है ना उसका मूल नाम है सुशासन। ये लोग हैं जो आपस में लड़ाई लड़ते हैं, युद्ध लड़ते हैं तीन हजार साल पहले कुरुक्षेत्र हरियाणा में मैदान पर, और उसी को हम बोलते हैं बैटल ऑफ महाभारत, महाभारत का युद्ध। तो महाभारत का टीवी, महाभारत टीवी सीरियल देखा है, वो रथ पे बैठ करके, रथ पे बैठ करके युद्ध कर रहे हैं। बोले सावधान अर्जुन, सावधान कर्ण, सावधान भीष्म पितामह, और तीर छोड़ दिए या तलवार लेके निकल, आजा मैदान में, आजा मैदान में। और भीम आ, हट जा हट जा, आज मारब दुर्योधना के बहुते मारब, गदा गदा मारब दुर्योधना के। तो कुछ इस तरह से चीजें, ठीक है ना। तो ये सारी बातें हमें यहां से पता चल रही हैं। रथ, रथ मिल रहा है, तलवार से लड़ाई झगड़ा हो रहा है, युद्ध हो रहा है, तलवार मिल रहा है, तीर चला रहे हैं तो तीर का नोक मिल रहा है, डंडी भले ना लकड़ी वाला मिले, तीर का नोक मिल जा रहा है। तो उत्खनन जब हम करते हैं ना तो भौतिक अवशेष मिलते हैं, और भौतिक अवशेष सुरक्षित और संरक्षित रहेंगे या नहीं रहेंगे ये बात जलवायु दशाओं पर निर्भर करता है। अब देखिए, जैसे पटना में एक जगह है कुम्रहार पटना, और कुम्रहार पटना में जब उत्खनन किया गया तो यहां से लकड़ी का महल मिला, लकड़ी का महल। और ये लकड़ी का जो महल है, ये लकड़ी का महल और प्रस्तर स्तंभों पर टिका था, प्रस्तर स्तंभों पर टिका लकड़ी का महल मिला। और ये लकड़ी का महल देखिए, प्रस्तर स्तंभ है और ये इसके ऊपर लकड़ी, ये स्केच है। और ये संभवतः, ये संभवतः नहीं, पूर्णतः एकदम निश्चित तौर पे है कि ये मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य का महल था। चंद्रगुप्त मौर्य का महल था, चंद्रगुप्त मौर्य का राज प्रासाद, प्रसाद मंदिर में होता है, प्रासाद होता है ये घर, महल। तो और मजे की बात ये देखिए कि ये जो लकड़ी का महल मिला, अब ये सुरक्षित मिलेगा कि सड़ा गला मिलेगा? पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार, बिहार का एरिया पटना है, नमी मिट्टी में, तो ये जो लकड़ी का महल मिला पटना के कुम्रहारा के उत्खनन से, ये डायलापिडेटेड कंडीशन में मिला, थोड़े खराब हालत में मिला, क्योंकि नमी में लकड़ी सड़गल जाती है ना, और यही चीज अगर राजस्थान से मिलता तो ज्यादा सुरक्षित मिलता। तो जलवायु, जलवायु भौतिक अवशेषों के रिकवरी में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है नमी, मॉइस्चर, ये ठीक। और देखिए भौतिक अवशेषों का वैज्ञानिक परीक्षण करना पड़ता है, यूँ ही निष्कर्ष नहीं निकल जाता है। और जैसे देखिए पॉलन ग्रेन्स होते हैं ना पौधे में, फूल पर पॉलन ग्रेन्स क्या बोलते हैं, पराग कण, पराग कोश में पराग कण होते हैं। तो पराग कण मान लीजिए मिल गया। अब पराग कण का जब वैज्ञानिक लोग वैज्ञानिक विश्लेषण किया जाता है, इसमें थोड़ा सा बॉटनी वालों का, वनस्पति विज्ञानविदों का भी मदद ली जाती है, तो वैज्ञानिक विश्लेषण करते हैं पॉलन ग्रेन्स का, तो पता चला कि भाई ये पॉलन ग्रेन्स जो है ना, ये 7000 बिफोर कॉमन एरा या मान लीजिए ईस्वी पूर्व का है, उसका तिथि निर्धारण किया गया, कार्बन डेटिंग किया गया, तो 7000 वर्ष पूर्व आया, ईसा के 7000 वर्ष पूर्व, मतलब हमारे से 9000 वर्ष पूर्व। तो 9000 वर्ष पूर्व का अगर पॉलन ग्रेन मिल रहा है तो हम क्या निष्कर्ष निकालें? हम निष्कर्ष निकालेंगे कि कृषि कर्म हो रहा था, कृषि कर्म हो रहा था, परागकण, फसलों के परागकण मिले तो ये, या अस्थि पंजर मिल जाए, मनुष्यों की अस्थियाँ मिल जाएँ, और अस्थियों में अगर दांत बढ़िया है, चमकीले दांत हैं, मतलब दंत स्वास्थ्य तो बढ़िया मिल गया। अब मान लीजिए कि इनकी हड्डियों में जैसे घुटना, घुटने वाली हड्डी क्या ना, ये इसका परीक्षण देखिए, ये जोड़ देते हैं इसको मांसपेशियों से, और दो हड्डियों के बीच में ना, अ, लिक्विड होता है, लिक्विड होता है, इसी लिक्विड पे हड्डियाँ मूव करती है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, साइनोवियल द्रव्य फ्लूइड, साइनोवियल फ्लूइड। और अगर साइनोवियल फ्लूइड बढ़िया है, सही है, तो आराम से भागते कूदते उछलते रहिए। अगर साइनोवियल फ्लूइड खत्म हो रहा है किसी भी कारण से, तो हड्डियाँ, लुब्रिकेंट है ना ये लुब्रिकेंट, तो जब लुब्रिकेंट कम होने लगेगा तो हड्डियाँ घर्षण घिसने लगेंगी, और जब हड्डियाँ घिसेंगी तो घिस, या यूँ समझ लीजिए अगर घिसी हुई हड्डियाँ मिलें, घिसी हुई हड्डियाँ मिल रही हैं, तो क्या निष्कर्ष निकालेंगे हम? निष्कर्ष निकलेगा भैया कि इन लोगों में आर्थराइटिस की प्रॉब्लम थी। निकल गया ना निष्कर्ष, आर्थराइटिस की प्रॉब्लम। ये ऐसे निष्कर्ष निकालना पड़ता है। या एक देखिए, जैसे मान लीजिए ये एक पर्टिकुलर एरिया मिला और ये बस्ती मिली, मानव बस्ती, मानव बस्ती मिली, और मानव बस्ती में एक तरफ, एक तरफ मिट्टी में यूरिया कंटेंट ज्यादा मिल गया, यूरिया कंटेंट ज्यादा मिला, यूरिया। और देखते ध्यान से सुनिएगा ना, किसी भी पशु के अस्थियाँ नहीं मिली तो हम क्या यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि पशु पालन नहीं हो रहा था? बताइएगा, सोच के बताइएगा, पशु पालन नहीं हो रहा था? नहीं, ये निष्कर्ष नहीं निकलेगा। अगर मान लीजिए हड्डियाँ नहीं भी मिली हैं ना, तो भी हम ये निष्कर्ष निकाल लेंगे कि पशुपालन हो रहा था। कैसे? यूरिया कंटेंट मूत्र विसर्जन पे आता है, मूत्र में यूरिया होता है, और इस जगह की मिट्टी में अगर यूरिया, यूरिया की मात्रा काफी अधिक है तो मतलब जानवर यहाँ पे ढेर सारे रह रहे हैं जो सुसु कर करके इस मिट्टी, मिट्टी में, इस क्षेत्र में बस्ती के पूरा यूरिया भर दिए, ठीक है ना। तो ये निष्कर्ष निकल गया। अगर मिट-, अगर मानव बस्ती के एक तरफ यूरिया का कंटेंट बड़े हिस्से में ज्यादा मिल रहा है, इसका मतलब भैया मूत्र विसर्जन हो रहा है, और हो सकता हो कि मानव और पशु इधर वाले पार्ट में अपना मूत्र विसर्जन कर रहे हो, यहाँ पे तो ये है जानवर। ये निष्कर्ष निकल रहा है। तो कई बार ना इनडायरेक्टली भी निष्कर्ष निकल जाते हैं भौतिक अवशेष के बिना भी, और भौतिक अवशेष मिल जाते हैं तब तो बहुत ही बढ़िया। अब आते हैं हम मुद्रा शास्त्र पे, ठीक है, न्यूमिस्मेटिक्स, न्यूमिस्मेटिक्स, ठीक है, मुद्रा शास्त्र, मुद्रा, पैसा, कॉइन्स, मेटल करेंसी। देखिए मेटल करेंसी आप पे आ रहे हैं हम। पहले पहल, पहले पहल भारतीय उपमहाद्वीप में सिक्के कब चले? क्या सिंधु घाटी सभ्यता में चले? नहीं, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित जितने भी स्थल अभी तक उत्खनित किए गए हैं, एक्सकवेट किए गए हैं, तकरीबन संतानवे से भी ज्यादा, संतानवे से भी ज्यादा टीले सिंधु सभ्यता से संबंधित खोदे गए हैं, लेकिन एक भी टीले से, कहीं से भी उत्खनन से सिक्का तो छोड़िए, सिक्के का एक टुकड़ा भी नहीं मिला है। मतलब एकदम साफ है कि सिंधु घाटी की सभ्यता अर्थात हमारा प्रथम नगरीकरण का या की अर्थव्यवस्था मुद्रा आधारित नहीं थी, मौद्रीकरण नहीं था। और सिंधु घाटी सभ्यता के लोग व्यापार और वाणिज्य वस्तु विनिमय पद्धति पर किया करते थे, बार्टर सिस्टम से, which means the Harappans traded through barter system because not even a single coin has been discovered at any site at 97 excavated sites related to our very first urbanization or Indus Valley civilization. एक भी सिक्का सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित संतानवे से अधिक टीलों के उत्खनन से नहीं प्राप्त हुआ है। तो क्या निष्कर्ष निकल के आया? निष्कर्ष निकल के यह आया कि जो हमारा प्रथम नगरीकरण था, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के अर्थव्यवस्था का मौद्रीकरण नहीं हो पाया था, मौद्रीकरण नहीं हो पाया था। तो सवाल यह है आप लोगों से कि भारतीय इतिहास में पहली बार सिक्के, धातु के सिक्के कब चले? तो यह तो पता चल गया कि जो हमारा 4500 वर्ष पूर्व वाला पहला नगरीकरण था, वहां अर्थव्यवस्था में सिक्के नहीं चलते थे, क्योंकि संतानवे से भी ज्यादा टीले जो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित हैं उनको खोदा गया है, उत्खनित किया गया है, और एक भी स्थल के उत्खनन से एक सिंगल, एक सिंगल जिसको सिक्का बोलते हैं ना, वो नहीं मिला है। तो मामला बहुत स्पष्ट है कि सिंधु घाटी सभ्यता के अर्थव्यवस्था का मौद्रीकरण नहीं हो पाया था। हां, सिंधु घाटी सभ्यता के उत्खनन से पत्थर की बनी सेलखड़ी, स्टेटाइट, सेलखड़ी पत्थर की बनी मुहरें मिली हैं, और मुहरों का इस्तेमाल सिक्कों के तौर पे नहीं होता है भैया, मुहरों का इस्तेमाल होता है किसी चीज पे ठप्पा मार के चिन्ह उभारने में कि ये मेरा सामान है, गीली मिट्टी लगा दिया और गीली मिट्टी पे टप से छप्पा, छ, मारा ठप्पा और छप गया भैया जो छापना है। और वो मान लीजिए कुरियर वाला ही हो कुछ कि भैया ये एड्रेस है पहुंचा देना, ठीक है ना। तो प्रथम नगरीकरण मौद्रीकृत नहीं था। और हमारे देश के इतिहास में जब दोबारा नगर बने हैं, द्वितीय नगरीकरण हुआ, तो ये द्वितीय नगरीकरण हमारा बुद्ध एवं महावीर स्वामी के समय काल में हुआ और नए शहर बने काशी, कौशाम्बी, मथुरा, उज्जैनी, राजगृह, चंपानगरी वगैरह वगैरह। तो जब द्वितीय नगरीकरण से संबंधित स्थलों का उत्खनन हुआ तो द्वितीय नगरीकरण है हमारा 2500 वर्ष हमारे से 2500 वर्ष पूर्व। तो द्वितीय नगरीकरण के स्थलों के उत्खनन से कॉइन्स मिले हैं, मेटल कॉइन्स मिले हैं। कौन वाले इनमें से? ये वाले मिले हैं, ये। तो द्वितीय नगरीकरण देखिए, द्वितीय नगरीकरण के स्थलों, नगरों के उत्खनन से मिले हमें बड़ी संख्या में धातु के सिक्के, धातु के सिक्के जिन पर, जिन पर ठ-, ठप्पा, हैमरिंग, हैमरिंग, ठप्पा मारकर चिन्ह उभारे गए थे, ठप्पा मारकर चिन्ह उभारे गए थे। चिन्ह जैसे सूर्य, ईद का चांद, चंद्रमा, वृक्ष, वृक्ष एवं पहाड़ी पर मयूर, मोर आदि चिन्ह। इन पे ठप्पा मारा गया है, हैमरिंग की गई है, मार के ठप्पा घायल कर दिया गया और सिक्का घायल हो गया। उफ, घायल सिक्के, आहत, आहत सिक्के। इसी को अंग्रेजी में घुमा फिरा के बोलते हैं punch marked coins, punch mark coins. चिन्ह मिल, ये मिल रहे हैं, सिक्के मिले तो। और ये पंच मार्क कॉइन्स मुख्यतः जितने उत्खनन में मिले हैं, मुख्यतः ये चांदी के बने हैं और कुछ हमें मिले हैं तांबे के, कुछ तांबे के भी मिल गए हैं। अब क्या निष्कर्ष निकल के आएगा कि द्वितीय नगरीकरण की अर्थव्यवस्था कैसी थी? मौद्रीकृत थी, मौद्रीकृत अर्थव्यवस्था थी, मौद्रीकृत अर्थव्यवस्था थी। यह बात हमें पता चल जाएगी। अब कुछ दिक्कतें भी आएंगी। दिक्कतें यह हैं कि इन सिक्कों पर ना तो किसी की आकृति बनी हुई है और इनकी सीमाएं हैं और ना ही कोई लेख लिखाए गए हैं। ना तो इन पे किसी की आकृति है और ना ही कोई लेख लिखवाया गया है। अब फिर मामला फंस गया। यहां तो पता चल गया भैया कि मौद्रीकरण हुआ है, यह पता चल गया। यह कैसे पता चलेगा कि ये सिक्के किसने जारी किए थे? व्यापारियों ने, व्यापारियों की श्रेणियों ने, कलाकारों की श्रेणियों ने, गिल्ड्स ने, या राजाओं ने, मगध के राजाओं ने? अजातशत्रु, बिंबिसार, उदयन, सम्राट अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश वालों, उन्होंने किए। कैसे पता चलेगा? यह पता कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। अब देखिए, यहीं पर हमें और साक्ष्य चाहिए होंगे, और साक्ष्य अगर मिल जाए तो हमारा काम बन जाएगा। अब यहां और साक्ष्य के लिए हमें देखना होगा कि कुछ ऐसा तो है कि किताब उताब से मिल जाए।
साहित्यिक साक्ष्य। तो इसी जमाने में <clears throat> बौद्ध धर्म और बौद्ध प्रारंभिक बौद्ध साहित्य जैसे विनय पिटक, मठ के नियम, भिक्षुओं में मठ, मठ के नियम, भिक्षु और भिक्षुणियों के लिए मठ के नियम है विनय पिटक। अब विनय पिटक में भिक्षुओं ने यह बताया कि देखिए कलाकारों की श्रेणियाँ हैं, श्रेणियाँ, और कला और वो जो श्रेणियाँ हैं ना वो हमारे लिए खाना भेजते हैं। और बनारस में हाथी दांत पे कारीगरी करने वाले कलाकारों की एक श्रेणी है, गिल्ड है, दंतकार, दांत पे कारीगरी का सामान बना तराश तराश के। बनारस में दंतकारों की श्रेणी है जिनके अपने सिक्के चलते थे। तो साहित्य से फिर हमने मैच कराया, बौद्ध साहित्य से मैच कराया, तो पता चला कि बनारस में दंतकारों की एक श्रेणी है जिसमें सारे कलाकार हाथी दांत पे कलाकारी का काम करते थे, सजावटी सामान बनाते थे और इनके, इनके अपने सिक्के चलते थे। तो यहाँ से हमें और इंफॉर्मेशन मिला। तो हमने क्या किया, साहित्यिक साक्ष्य और पुरातात्विक साक्ष्य दोनों को मैच कराया और मैच करा के बी पाया, अरे वाह निष्कर्ष मिल रहा है, बढ़िया मैच कर। तो कई बार हमें सिर्फ साहित्यिक साक्ष्य मिलते हैं, कई बार हमें पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं, और कई बार हम दोनों को मैच करा करके, बीप करा करके, मैच करा करके निष्कर्ष निकाल पाते हैं और निष्कर्ष निकल जाता है। ठीक है, तो ये दंतकारों ने अपने सिक्के चलाए और फिर राजाओं के सिक्के। अब देखिए ये वाला जो सिक्के, ये वाला जो चिन्ह है ना, यहाँ जरा ध्यान दीजिएगा, पहाड़ी पर मोर, ये सिक्के पता है किसके होंगे? चंद्रगुप्त मौर्य के, चंद्रगुप्त मौर्य के सिक्के। कैसे? मयूर। जो चंद्रगुप्त मौर्य की माताजी थी वो एक गाँव के मुखिया की बेटी थी। चंद्रगुप्त मौर्य, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य की माताजी एक मुखिया, गाँव के मुखिया की बेटी थी, जिस गाँव के लोग मयूर पोषका थे, मयूर पोषक, जो मोर पालते थे। तो अगर सिक्के पर यह चिन्ह मिल रहा है पहाड़ी पर मयूर, तो हो ना हो इस बात की बहुत प्रबल संभावना है कि ये पंचमार्क्ड कॉइन्स या आहत सिक्के सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में जारी किए गए होंगे, बहुत संभावना है। अब एक देखिएगा कि इन सिक्कों पर इन सिक्कों पर लेख वेख तो है नहीं, ना जारी करने वालों की आकृतियां छापी गई हैं। ये ये सिक्के ना धातु पिघला दिया गया और ठप्पा मार मार के आड़े तिरछे काट लिया गया। ये सांचे में ढले हुए सिक्के नहीं हैं। टेम्पलेट, डाई स्ट्रक कॉइन्स, ये सांचे में ढले हुए कॉइन्स नहीं है, ये काटे गए, ये काटे गए कॉइन्स हैं, काटे गए सिक्के हैं। ठीक है, अब ये सिक्के जो है ना आहत, इतिहासकार इन्हें पंच मार्क्ड कॉइन्स नाम दे रहे हैं, आहत सिक्के। अब आहत सिक्कों का भाई नाम क्या है ये कैसे पता चले? सिक्कों पर तो लेखे नहीं है। तो अब फिर हमने साहित्य छाना, देखें कि भाई बौद्ध साहित्य में कुछ मिलता है क्या। तो बौद्ध साहित्य में मिल गया हमें कि इन सिक्कों का नाम है, एक नाम है पण या कार्षापण, ये चांदी का है। फिर दूसरा नाम मिला हमें मशक, ये पण का आधा वैल्यू में है, मूल्य में मशक। और तीसरा मिला हमें नाम कांकड़ीय, तांबा, तांबे का कांकड़ीय, और ये पण का एक बटा चार है, यानी कि एक रुपया में पच्चीस पैसा, और ये एक रुपया में पचास पैसा मशक। तो इन सिक्कों पर तो नाम नहीं है, लेकिन साहित्य में नाम है। तो हमने यहां पे क्या किया, हमने का मतलब इतिहासकारों ने साहित्यिक और पुरातात्विक साक्ष्य दोनों को मैच कराया, और मैच करा के ये पकड़ लिया कि सिक्कों के नाम क्या है, है ना। ऐसे बनता है इतिहास, ऐसे इतिहास का पुनर्निर्माण किया जाता है। इतिहासकारों की पूरी पूरी जिंदगी चली जाती है इन खोजबीन करने में, निष्कर्ष निकालने में, जो हम दो चार लाइन में पढ़ लेते हैं ना बड़े आसानी से। तो धन्यवाद दीजिए इतिहासकारों का, उत्खननकर्ताओं का, पुरातत्वविदों का, वनस्पति शास्त्रियों का, जंतु शास्त्रियों का, कि उनके सहायता से हम अपने अतीत के बारे में अच्छी खासी जानकारी ले पाते हैं, वरना नहीं पता चलेगा। और एक चीज और देखिएगा, यहां ये जो सिक्के हैं और ये जो आहत सिक्के हैं, इनमें मुख्य अंतर क्या है? ये मेटल पिघला के, धातु पिघला के सांचे में ढालकर बनाए गए हैं, उतारे गए हैं। और ये तो धातु पिघला के चादर बना के ठंडा ठप्पा मार के डंडा करके काट लिया गया है। तो ये वाले जो सिक्के हैं ना, या नीचे वाले सिक्के, ये हैं सांचे में ढले हुए सिक्के। तो प्रारंभिक सिक्के हमारे सांचे में ढले हुए नहीं थे, ये जो पंच मार्क कॉइन्स है ना, ये सांचे में ढले हुए सिक्के नहीं थे। तो सांचे में ढले सिक्के, एक सेकंड रुकिएगा जरा, सीक्वेंस मेंटेन करते हैं, यहां से पेज बढ़ा लेते हैं, ठीक है। यहां पे थोड़ा इंफॉर्मेशन और लेते हैं, ये सब प्रीलिम्स और मेंस एग्जामिनेशन में आता, बहुत ध्यान से पढ़ते रहिएगा। सांचे में ढले सिक्के, इसी को अंग्रेजी में घुमा फिरा के नाम दिया जाता है तो बड़ा टेढ़ा हो जाता है, डाई स्ट्रक कॉइन्स। और ये तो बड़ा आसान है समझना यार, सांचे में ढले सिक्के, हिंदी में फील है ना, मातृभाषा, जिसकी मातृभाषा है उसकी बात कर रहा हूं। सांचे में ढले सिक्के किसने शुरू किए सबसे पहले? ये है बात 2200 वर्ष पूर्व की, 2200 वर्ष पूर्व की, जब मौर्य साम्राज्य का पतन हो चुका था और उसके बाद के काल को मौर्योत्तर काल बोलते हैं। और मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद ताबड़तोड़ बाहरी लोगों का आक्रमण हो गया और सबसे पहले मौर्योत्तर काल में जिन्होंने आक्रमण किया वो हिंद यवन थे, ग्रीको बैक्ट्रियंस, जो अफगानिस्तान से थोड़ा परे बैक्ट्रिया से शासन करते थे, उन्होंने आक्रमण कर दिया 2200 वर्ष पूर्व, ग्रीको बैक्ट्रियंस। और फिर धीरे धीरे करके जब ये इंडिया पे नॉर्थ वेस्ट में उत्तर पश्चिमी भाग पर शासन करने लगे तो ये भारतीय सभ्यता और संस्कृति में घुल मिल गए, रच बस गए। तो इन्हें हमने नाम दिया कि यही लोग हैं हिंद बाहरी, हिंद, हिंद यवन, हिंद यवन, इंडो ग्रीक्स। और कालांतर में यवन शब्द सारे बाहरी लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा, जो बाहर से आ रहे थे वो यवन। शुरुआत में यवन मतलब यूनानी है, और इनको ना काली मिर्च बड़ी पसंद थी, तो ये काली मिर्च को संस्कृत किताबों में क्या लिखा, यवन प्रिय, यवन प्रिया, काली मिर्च। और यवनिका, पर्दा गिरता है स्टेज पे, पर्दा जो गिरता है ना यवनिका, ये यूनानियों ने तो इंट्रोड्यूस किया ना। और महात्मा बुद्ध की जब मूर्तियां बनाई गई तो वो उस पर भी असर आया इन यूनानियों की मूर्ति कला का, हिंद यवन। तो हिंद यवन ने, ये सर्वप्रथम लोग हैं, सर्वप्रथम इन्होंने ही सांचे में ढले सिक्के जारी किए। और मजे की बात यह है कि ये सुघड़ सुड सुडौल सुडौल बढ़िया सिक्के हैं, सुडौल वेल शेप्ड हैं, वेल शेप्ड हैं, सुडौल आड़े तिरछे नहीं काटे गए, सुडौल सिक्के हैं। और इन पर जारी करने वाले राजाओं व इनके यूनानियों के देवी देवताओं की, तो राइटिंग बिगड़ गया, कर देते हैं उसको, देवी देवताओं की आकृतियां। तो भाई ये इनके, इनके देवी देवता अलग है ना, हमारे वाले थोड़ी ना है। इनके देवी देवता हैं अपोलो, अपोलो सूर्य देवता हमारे, ज्यूस इंद्र देवता के जैसे, हेलेना, हरक्यूलीज आदि आदि। ये तो ये, ये आ गए। तो अधिकांश हिंद यवन राजाओं के विषय में जानकारी हमें कहां से मिलती है? अधिकांश हिंद यवन राजाओं के विषय में जानकारी हमें इनके कॉइन्स, इनके सिक्कों से मिलती है। तो सिक्के जानकारी का न केवल अर्थव्यवस्था बल्कि राजनीति और समाज की जानकारी का बेहद महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं, क्या ना। और इनके बाद जो बेहद महत्वपूर्ण सिक्के जारी किए गए वो कुषाण लोगों के सिक्के जारी किए गए थे, कुषाणों के सिक्के। अब जैसे देखिए कुषाण राजा एक है विम, हम अब अभी इन लोगों के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, हम इतिहास का पुनर्निर्माण कैसे किया जाता है इस पर अध्ययन कर रहे हैं। विम कैडफाइसस, विमा कैडफाइसस, विमा कैडफाइसस के सिक्कों पर यह मिल रहा है आकृति, त्रिशूल एवं कुबड़ वाले बैल मिल रहे हैं। तो हम समझ रहे हैं इसको इतिहासकार कि त्रिशूल के साथ नंदी जी हैं, तो इसका मतलब है कि जो ये विम कैडफाइसस है वो किसके प्रभाव में है? वो शिव जी की पूजा से बड़ा प्रभावित है, यद्यपि कि ये बाहर से आए हुए। वैसे इसी तरह से कनिष्क है, कनिष्क, कनिष्क के सिक्कों पर लेख लिखा हुआ है बोड्डो, बोड्डो, B O double D O, और इसका अर्थ हुआ बुद्ध। और सिर्फ लेख ही नहीं लिखा हुआ है कि बुद्ध लिखा हुआ है, बोड्डो। देखिए ना, महात्मा बुद्ध की आकृति भी है, साफ स्पष्ट गांधार शैली में, स्पष्ट रूप से गांधार शैली में महात्मा बुद्ध हैं ये। और ये देखिए लिखा हुआ है रोमन शैली में, रोमन लिपि में B O D D O, Boddo, शकामाना बोड्डो। कुछ कुछ सिक्कों पे पूरा लिखा हुआ है शकामाना बोड्डो, यानी कि शाक्य मुनि गौतम बुद्ध। तो यहां से पता चल रहा है कितना बढ़िया इंफॉर्मेशन कॉइन्स देते हैं हमें, एकदम साफ साफ इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। ये रहा कनिष्क बोड्डो। और तो इसका मतलब है कनिष्क, क्या निष्कर्ष निकाल पा रहे हैं हम यहां पे, कनिष्क या तो बौद्ध धर्म में दीक्षित हो गया होगा या फिर ये बौद्ध धर्म से अत्यधिक प्रभावित रहा होगा। दोनों निष्कर्ष है, या तो ये बौद्ध धर्म से प्रभावित होगा बहुत ज्यादा, या फिर ये बुद्धिस्ट बौद्ध धर्म का बौद्ध धर्म में दीक्षित हो गया होगा, ये चीज है। और हम ये भी जानते हैं साहित्य से कि इसने चौथी बौद्ध परिषद को संरक्षण दिया था। जब भिक्षु लोग, बौद्ध भिक्षु लोग चौथी बार मिलते हैं ना कुंडल फॉरेस्ट कश्मीर में, तो इसी राजा ने उनको संरक्षण दिया था। ये तो कॉइन्स हमारे लिए जानकारी का बेहद महत्वपूर्ण स्रोत हैं। और देखिए कुषाणों को रिप्लेस किया उत्तर भारत में, उत्तर भारत से हटा दिया गुप्त राजवंश के राजाओं ने। और गुप्त राजवंश के राजा बड़े प्रतापी हुए, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, विक्रमादित्य, कुमार गुप्त, स्कंदगुप्त, ये लोग हुए। और इन्होंने भारी संख्या में स्वर्ण सिक्के जारी किए। और देखिए हमें ये चीजें मिल रही हैं कि अभी तक के, मतलब प्राचीन भारत के इतिहास में अभी तक के अध्ययन में शुद्धतम स्वर्ण सिक्के, ध्यान से समझिएगा, शुद्धतम स्वर्ण सिक्के कुषाणों के थे। और दूसरा फैक्ट यह है कि सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के, सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के किसके काल में जारी हुए? गुप्तों के काल में सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के जारी किए गए, कुषाण और गुप्त। ये कुछ ऐसे इंफॉर्मेशंस ये प्रीलिम्स में बहुत काम आते हैं। और यहां देखिए गुप्त राजवंश के सिक्के, ये अब इन पे बहुत सारी आकृतियाँ बनी हुई हैं। जैसे देखिए एक सिक्के में राजा रानी है बने हुए, राजा रानी प्रकार कह दिया हमने। एक सिक्के में अश्वमेध का घोड़ा बना हुआ है और राजा वह अश्वमेध प्रकार कह दिया। एक सिक्के में राजा शेर को मार रहा है, दिखाया गया है तीर धनुष से, सिंह निहंता कह दिया गया, शेर को मारने वाला। या एक में राजा ने युद्ध कुल्हाड़ी, बैटल एक्स, कुल्हाड़ी, युद्ध कुल्हाड़ी प्रकार नाम दे दिया हमने उन सिक्कों को। या एक सिक्के में राज दंड प्रकार, किसी सिक्के में समुद्रगुप्त को वीणा बजाते हुए दिखाया गया तो वीणा वादन, वीणा वादन प्रकार, इस तरह से। तो ये सिक्के गुप्त काल के सिक्के ना हमें भारी भारी मात्रा में मिले हैं और ये शुद्धतम स्वर्ण सिक्के नहीं हैं, शुद्धतम कुषाणों के थे, लेकिन सबसे बड़ी संख्या में स्वर्ण सिक्के गुप्तों ने जारी किए और ढेर सारा इंफॉर्मेशन हमें यहां से पता चल रहा है। ठीक है, यह है यूटिलिटी मुद्राओं की, मुद्रा शास्त्र, और इनके आधार पर इतिहासकार बड़े ही सुंदर तरीके से अतीत का पुनर्निर्माण कर पाते हैं। ठीक है, फिर आता अभिलेख। अभिलेख का मतलब होता है कोई भी ऐसा लेख कागज पे नहीं जो ठोस एवं स्थायी सतह पर खुदवा के क्या ना लिखवाया गया हो, ठोस एवं स्थायी सतह पे लिखवाया गया, जैसे प्रस्तर या फिर ताम्रपत्र, लकड़ी वगैरह, इस पे तो ये अभिलेख कहलाता है। जैसे देखिए यहां पर भी लेख है, ये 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 सिंधु घाटी या हड़प्पा सभ्यता के प्रस्तर मुहरे हैं और इन पर भी लेख है, तो ये अभिलेख है, अभिलेख है। लेकिन समस्या ये है कि ये जो लिखावट है ना सिंधु वालों की, ये भावचित्र है और अभी तक हमारी वाट लगी पड़ी है, हम पढ़ ही नहीं पा रहे इसको कि भैया साढ़े चार हजार साल पहले पता नहीं कौन सा भाव मन में आया और ये बना दिया, ये बना दिया, ये बना दिया। भाव पकड़ना कितना ज्यादा मुश्किल होता है, ये extremely difficult to decipher the script of Indus Valley Civilization. बहुत मुश्किल है इसका, इसको डिकोड कर पाना, इसको पढ़ पाना। तो अभिलेख।
देखिए अभिलेख जो पढ़े जा चुके हैं, पढ़े जा चुके, ये तो नहीं पढ़े जा चुके अभिलेख, वो सबसे पहले जो हैं वो सम्राट अशोक के हैं। सम्राट अशोक ने लोगों तक और अपने अधिकारियों तक मैसेज पहुंचाने के लिए, अपना संदेशा देने के लिए पत्थर पे, चट्टानों पर और बड़े ही खूबसूरती से तराशे गए प्रस्तर स्तंभों पर अपने लेख लिखवाए। तो ये ठोस एवं स्थायी सतह तो सम्राट अशोक के अभिलेख हो जाते हैं। ठीक है, और सम्राट अशोक के अभिलेख देखिएगा, और सम्राट अशोक के अभिलेख की भाषा मुख्यतः, मुख्यतः कह रहा हूं, मुख्यतः प्राकृत है और उत्तर पश्चिम में यूनानी भाषा एवं आरामाइक भाषा भी है, आरामाइक। और जो लिपि लेखन शैली का प्रयोग सम्राट अशोक ने किया वो मुख्यतः ब्राह्मी है, ब्राह्मी लिपि, मुख्यतः ब्राह्मी लिपि है। लेकिन ओवरऑल ब्राह्मी के अलावा पाकिस्तान अफगानिस्तान की तरफ खरोष्ठी लिपि, यूनानी लिपि और आरामाइक लिपि भी है। तो आरामाइक और यूनानी भाषाएं भी रही हैं और लिपियां भी रही हैं। लिपियां मतलब लेखन शैली। तो सम्राट अशोक के अभिलेखों की भाषा मुख्यतः प्राकृत है, परंतु ग्रीक और आरामाइक भी है। और लेखों, लेखों का जो स्क्रिप्ट, वो, अ, स्क्रिप्ट है ना, क्या बोलते हैं इसको, लिपि, तो लिपि ब्राह्मी है मुख्यतः, लेकिन उसके अलावा खरोष्ठी, ग्रीक और आरामाइक भी है। और बड़ी संख्या में सम्राट अशोक ने ये अशोक के अभिलेख ये शिलाओं पर भी हैं, तो हम इन्हें कह रहे हैं शिलालेख। और इसमें दो श्रेणियां हैं, ये बाद में पढ़ते हैं हम लोग, आगे वाले चैप्टर्स में आएंगे तो हम लोग डिस्कस करेंगे। मुख्य शिलालेख और लघु शिलालेख। अभी तो नहीं समझ में आएगा, बाद के चैप्टर्स में हम लोग इस पे डिस्कशन करेंगे डिटेल में। स्तंभ लेख हैं, स्तंभों पर स्तंभ लेख, और इसमें भी दो श्रेणी है, मुख्य स्तंभ लेख, मुख्य स्तंभ लेख व लघु स्तंभ लेख। और फिर गुफाओं की दीवारों पर केव एडिक्ट्स, गुफा लेख। ये तीन श्रेणियां। तो सम्राट अशोक ने अपने अभिलेख शिलाओं पर, स्तंभों पर और गुफाओं की दीवारों पर लिखवाया और ढेर सारा ढेर सारा इंफॉर्मेशन, सूचनाएं हमें वो प्रदान कर देते हैं अपने नीतियों के बारे में, राज्य की नीतियों के बारे में, अपनी सकारात्मक और लोक कल्याणकारी सोच के बारे में और बौद्ध धर्म से संबंधित उनकी सोच के विषय में भी हम जान पाते हैं सम्राट अशोक के अभिलेखों से। फिर देखिए आता है साहित्यिक साक्ष्य। अब साहित्यिक साक्ष्य बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। अब ये धार्मिक भी हो सकते हैं, धर्मनिरपेक्ष भी हो सकते हैं, देशी भी हो सकते हैं और बाहर से आए हुए लोगों के भी हो सकते हैं। ठीक है, जैसे एक हमने लिया है साहित्यिक साक्ष्य में यहां पे बेहद महत्वपूर्ण अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र। ठीक है, अर्थशास्त्र महत्वपूर्ण बात यहां पे यह ध्यान रखिएगा कि अर्थशास्त्र की रचना कौटिल्य की है, जिन्हें चाणक्य या विष्णु गुप्त के नाम से भी जाना गया है। और उससे भी मजेदार बात यह कि अर्थशास्त्र की इस अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने ना तो चंद्रगुप्त मौर्य ना सम्राट बिंदुसार किसी के बारे में ने एक शब्द नहीं बताया है, ना ही उस शहर के बारे में एक शब्द जहां वो रहते थे, जैसे कि पाटलिपुत्रा या कुछ भी ऐसे नहीं बताया, पर्टिकुलर कुछ इंफॉर्मेशन नहीं दिया है। तो इसका अर्थ तो ये हुआ कि कुछ ना कुछ तो कौटिल्य के दिमाग में चल रहा होगा ना कि उन्होंने अपने सम्राट, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य का नाम, जो उनका शिष्य भी था, उनका नाम नहीं दिया, मौर्य साम्राज्य के विषय में कुछ नहीं लिखा, एक शब्द नहीं, और न ही पाटलिपुत्रा के विषय में एक शब्द लिखा। तो कहने का मतलब है यहां पर जरूर कौटिल्य के दिमाग में कुछ ना कुछ चल रहा था, और वो ये चल रहा था कि देखो भाई, ये ऐसी किताब है ना जो किसी एक साम्राज्य के विषय में नहीं है, ये राजाओं को दिया गया सलाह है कि राज्य का संचालन कैसे किया जाता है। तो ये एक सैद्धांतिक पुस्तक है, थ्योरेटिकल टेक्स्ट बुक है। ये किसी पर्टिकुलर राज्य के या पर्टिकुलर राजा के या पर्टिकुलर शहर के विषय में कुछ नहीं बताती है।
यह सलाह दिया गया है, राजा को ऐसा करना चाहिए। राज्य के सात अंग होते हैं, सप्तांग। राजा को अपने पड़ोसी के साथ ऐसा रहना चाहिए। डिप्लोमेसी, कूटनीति कैसे की जानी चाहिए, युद्ध कैसे लड़ा जाना चाहिए, शत्रु का शत्रु मित्र हो सकता है, इस बात को कैसे यूटिलाइज किया जाए, तो यह सब बताया गया है। तो इसी कारणवश कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में किसी पर्टिकुलर राजा या साम्राज्य या किसी शहर का वर्णन नहीं दिया है। बस एक सेकंड हो गया, पानी पी लेता हूं। चलिए, अब एक महत्वपूर्ण बात ये, ये तो समझ में आ रहा है कौटिल्य का अर्थशास्त्र संस्कृत में है, पंद्रह चैप्टर्स हैं इसमें। महत्वपूर्ण बात यह है कि भैया कौटिल्य का अर्थशास्त्र पूरा नहीं मिला है हमें। कौटिल्य के अर्थशास्त्र का सिर्फ एक खंड मिला है। तो अर्थशास्त्र कहां से आया? जब अर्थशास्त्र मिला ही नहीं आपको और हमें, तो हमने अर्थशास्त्र कहां से बना लिया? तो वो बनाया अर्थशास्त्र ये महान संस्कृत विद्वान पंडित महा महा उपाध्याय आर श्याम शास्त्री जी ने 1909 से 1915 के बीच में इन्होंने वास्तव में अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र का पुनर्निर्माण किया है, अर्थशास्त्र का रिक्रिएशन हुआ है, पुनर्निर्माण। और ये कैसे हो गया भाई? ये ऐसे हो गया कि कौटिल्य के बाद के जितने लेखकों ने, कौटिल्य के बाद के जितने लेखकों ने अर्थशास्त्र से उद्धरण लिया, पैराग्राफ या आ, कोई भी पार्ट लिया, कोटेशन लिया, वो जितनी किताबें ये पढ़ पाए संस्कृत की सब पढ़ डाले, बहुत बड़े विद्वान थे। और जिन जिन लेखकों ने कौटिल्य के अर्थशास्त्र के कोटेशंस लिए थे कि कौटिल्य ने ये कहा था वो कहा था, उन्होंने सारा कोटेशन इकट्ठा कर लिया और फिर से रिक्रिएट किया। तो अर्थशास्त्र का एक्चुअली रिक्रिएशन हुआ है। और अगला सवाल आप लोगों से कि भाई जब अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने कुछ बताया ही नहीं चंद्रगुप्त मौर्य वगैरह के बारे में, तो ये कैसे पता कि ये उन्हीं के जमाने में है? फिर इतिहासकारों की जरूरत पड़ेगी। और अर्थ के ये ऐसे पता चलेगा, अर्थशास्त्र की भाषा संस्कृत है, ठीक है, संस्कृत है। अब हम ये देखते हैं कि अर्थशास्त्र की संस्कृत का फ्लो स्टाइल कब का है, तब तो पता चल जाएगा फ्लो कब का है, स्टाइल कब का है। तो हमें पता चलता है कि 2400 साल पहले संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान हुए जिन्होंने संस्कृत व्याकरण पे बहुत काम किया था और इन्होंने किताब बनाई थी संस्कृत व्याकरण की, पाणिनि की अष्टाध्यायी, और ये है फोर्थ सेंचुरी ईस्वी पूर्व, चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व में, या आम बोलचाल में आप इसको समझ सकते हैं 2400 वर्ष पूर्व। और बीच में यहां पर बीच में छोड़ देते हैं, यहां पर हम लिखते हैं पतंजलि का महाभाष्य, संस्कृत व्याकरण की एक अन्य पुस्तक, संस्कृत व्याकरण की अन्य पुस्तक, और ये है द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व में, before common era, before common era, वर्ष पूर्व, या आप इसे लिख सकते हैं द्वितीय सदी ईस्वी पूर्व। अब यहां पे जो संस्कृत व्याकरण है, पाणिनि की अष्टाध्यायी और पतंजलि का महाभाष्य, इन दोनों के बीच में है कौटिल्य की संस्कृत, कौटिल्य की संस्कृत पाणिनि के बाद की है और पतंजलि के पहले की है। तो अब हर हालत में कौटिल्य पाणिनि के बाद हैं और पतंजलि के पहले हैं, यानी कि कौटिल्य तृतीय शताब्दी ईस्वी पूर्व में या लगभग 2300 वर्ष पूर्व हैं, और यही समय 2300 पूर्व के लगभग चंद्रगुप्त मौर्य का है। तो हो ना हो कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य के ही पास हैं, उन्हीं के शिक्षक और प्रधानमंत्री हैं। ये ऐसे निकालते हैं इतिहासकार इतिहास। कितना कठिन होता है ना, कितना कठिन होता है इतिहास का पुनर्निर्माण कर पाना।
तो पहले इतिहास का पुनर्लेखन, इतिहास लेखन से पहले इतिहास का पुनर्निर्माण करना होता है ना, उस पर लिखना होता है। तो लिखने में आदमी का अपना दृष्टिकोण हावी होता है। और मैंने आपको बताया तीन तरीके से इतिहास लेखन मुख्य रूप से किया गया है। आर्थिक पक्ष को ध्यान में रखेंगे मार्क्सिस्ट कहलाएंगे, नेशनलिस्टिक फीलिंग हावी होगा तो नेशनलिस्ट हिस्टोरियन कहलाएंगे, और आम जनता के नजरिए से जब इतिहास लिखेंगे, नीचे से इतिहास झांकेंगे लिखेंगे, तो सबऑल्टर्न स्टडीज हो जाएगा वो। ठीक है? और ऐसे ही एक बेहद उपयोगी साहित्यिक साक्ष्य हमारे पास मेगस्थनीज की इंडिका। अब मेगस्थनीज जो है ना, ये आ, कब है? ये उसी समय है जब चंद्रगुप्त मौर्य हैं, यानी कि कौटिल्य हैं, तीनों एक ही समकालीन है। अब मेगस्थनीज जो है ना, वो यूनानी राजा सेलुकस निकेटार के राजदूत हैं, निकेटार के राजदूत हैं, और मौर्यों की राजधानी ये पाटलिपुत्र में आए और ये आठ नौ वर्षों तक पटना पाटलिपुत्र में रहे और अपने अनुभव और यात्रा पर एक किताब लिखी, उसका शीर्षक था इंडिका। अब मूल इंडिका पूर्ण रूप से हमें जीवित नहीं मिला है, मतलब हमें मिला ही नहीं है मूल इंडिका, मूल इंडिका नहीं मिला है। तो जैसे अर्थ, जैसे अर्थशास्त्र का रिक्रिएशन हुआ है, वैसे ही मूल इंडिका का भी रिक्रिएशन कराया गया है। और बाद के यूनानी लेखकों ने जो कोटेशंस लिए थे ना, कि अर्थशास्त्र, सॉरी मेगस्थनीज की इंडिका में ये बताया गया, वो बताया गया, फलाने बताया गया, ढिमाके बताया गया, वो जो सारा फलाने ढिमाके बाद के लेखकों ने बताया वो सब कलेक्ट कर लिया गया और ये किताब फिर से बनी, ठीक है ना। और इन्होंने इंडिका में मेगस्थनीज ने, ये यूनानी लोग हैं ना जो इंडिया नाम दे रहे हैं, इंडिया नाम अंग्रेजों का नहीं दिया हुआ है, इंडिया नाम यूनानियों का दिया हुआ है, अंग्रेजों का नहीं दिया हुआ है। लेकिन मूल नाम हमारा भारत है, इंडिया that is Bharat, ठीक है, भारतवर्ष। तो इन्होंने इंडिका, मेगस्थनीज इंडिका में भारत के विषय में अच्छा खासा विवरण दिया है। बोले भाई ये समुद्र से घिरा चतुर्भुज आकार का है, क्वाड्रिलेटरल है एक्चुअली, चतुर्भुज नहीं, इसका हिंदी मेरे को ठीक से मिला नहीं, क्वाड्रिलेटरल इन शेप, इसका हिंदी ढूंढिएगा तो मिलेगा आपको। चतुर्भुज तो स्क्वायर हो गया, ये सही नहीं है शब्द इसका, है ना। और ये कह रहे हैं कि गंगा नदी के आसपास वाला जो साम्राज्य है, गंगा रीडे बोल रहे हैं ये, गंगा रीडे। और ये कह रहे हैं कि गंगा रीडे वाला राजा है ना, सम्राट, बड़े ताकतवर है, इतने ताकतवर हैं कोई आंख उठा के नहीं देख सकता, ठीक है।
और ये कह रहे हैं कि भारतीय लोग डायनोसियस की पूजा करते हैं। वो डायनोसियस कह रहा है भगवान शिव को और हेराक्लीस कह रहा है भगवान कृष्ण को। और ये बता रहे हैं कि यहां बड़ी संख्या में गंगा रीडे में, इधर मौर्यंस में बड़ी संख्या में हाथियों को पालतू बना करके सेना में इस्तेमाल किया जाता है, हस्ती सेना। और यहाँ के खदानों में बढ़िया लोहा मिलता है, तांबा और अन्य धातुएं मिलती हैं। तो इन्होंने अच्छा खासा विवरण दिया है मैगस्थनीज, मैगस्थनीज ने। अब यहां एक समस्या आएगी, क्योंकि मैगस्थनीज हैं फॉरेनर, बाहर से आ रहे हैं और अपने नजरिए से भारत के समाज, अर्थव्यवस्था, राजनीति, संस्कृति आदि का परीक्षण कर रहे हैं। तो इन्होंने लिखा इंडिका में कि भाई भारत में दास प्रथा नहीं होती है। तो हम सोचेंगे अरे वाह, भारत में दास प्रथा नहीं होती, लेकिन ऐसा नहीं है। भारत में दास प्रथा होती थी और खुद कौटिल्य के अर्थशास्त्र में दास प्रथा का जिक्र है और कई प्रकार के दास बताए गए हैं। सम्राट अशोक अपने अभिलेखों में कह रहे हैं कि मैं दासों के प्रति अपनी नीति को लेकर के चिंतित रहता हूं कि दासों को साथ उचित बढ़िया व्यवहार किया जाना चाहिए। तो इन्होंने बताया कि भारत में दास प्रथा नहीं है। कैसे कंफ्यूज कर गए? क्योंकि इन्होंने रोम के यूनान के साम्राज्य में दासों को देखा था कि दास लोग जंजीरों से बंधे हुए रहते थे और भारत में ऐसा नहीं था। भारत में दासों के साथ अपेक्षाकृत बेहतर व्यवहार किया, अपेक्षाकृत बेहतर व्यवहार किया जाता था, तो इन्हें दास प्रथा नजर नहीं आई। इन्होंने कहा कि भारतीय समाज सात, सात वर्गों में बटा हुआ है, व्यवसाय आधारित। फिर गलत, क्योंकि धर्मशास्त्र तो यह कह रहे हैं कि भारतीय समाज चार वर्णों में बटा हुआ है, जन्म आधारित ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो कई बार ना ये गलत विवरण भी प्रस्तुत कर देते हैं। तो इतिहासकार जब साहित्यिक साक्ष्यों का अध्ययन करते हैं ना, तो ये उसमें से गलत सूचनाओं को फिल्टर करते हैं और सही बात को निकाल करके इतिहास का पुनर्निर्माण किया जाता है। ये सब कुछ इस तरह से चल रहा है। समझ में आ रही है बातें, कैसे इतिहास का पुनर्निर्माण किया जाता है, ये कितना जटिल कार्य होता है। और अब एक बात रही देखिए कि इतिहास बोध, हिस्ट्री राइटिंग पे आ रहे हैं, हिस्ट्री राइटिंग, इतिहास बोध। हमारे पर ये अंग्रेजों ने आरोप लगाया कि भारतीयों को, भारतीयों को इतिहास बोध ध, इतिहास बोध नहीं है, वह वे भारत मतलब वह वे इतिहास लेखन नहीं कर पाते, इतिहास लेखन नहीं कर पाते। ये आरोप मढ़ दिया हमारे पर, लेकिन वास्तव में ऐसी बात नहीं रही। भारतीय लोगों ने इतिहास लेखन किया, थोड़ा बाद में किया। देखिए जैसे गुप्त काल में, गुप्त काल में बड़ी संख्या में पुराणों की रचना हुई, पुराणों की रचना। और पुराण ना मूल रूप से मिथकीय हैं। ये किस्से कहानियों वाली बातें हैं, मिथक पे आधारित हैं, मिथकीय चरित्र है पुराणों का। तो पुराणों में ना इतिहास बहुत कम है। आप यूं समझ लीजिए कि मात्र इसका लगभग 20% भाग ही इतिहास है, और इस 20% में राजाओं की, राजाओं की वंशावलियां, फैमिली हिस्ट्री, वंशावलियां दी गई हैं। ठीक है, वंशावलियां दी गई हैं। तो आरोप मढ़ दिया अंग्रेजों ने कि भैया भारतीयों को तो हिस्ट्री राइटिंग कभी आता ही नहीं था और ये सब उल्टा पुल्टा लिखते थे। ऐसा जबकि नहीं रहा। हां, ये सच है कि पुराणों की जब रचना हुई है तो पुराणों की रचना मिथकीय रही है, लेकिन बाद के वर्षों में आगे चल के धीरे धीरे इतिहास बोध होने लगा इंडियंस को। जैसे हर्ष चरित, सातवीं शताब्दी में हर्षचरित, और ये लिखा बाण भट्ट ने। बाण भट्ट के हर्षचरित से हमें थोड़ा बहुत हल्का फुल्का इतिहास बोध और इतिहास लेखन का मिलने लगता है। और ये सातवीं शताब्दी की है, सातवीं सदी ईस्वी के मध्य की है। और अब जब हम आगे बढ़ते हैं तो बारहवीं सदी तक आते आते एक राइटर हुए कल्हण। इन्होंने कश्मीर का इतिहास लिखा, कल्हण की राज तरंगिणी।
राज तरंगिणी, तरंगिणी मतलब नदी होती है, राजाओं की नदियां, यानी कि ये राजाओं को दिया गया सलाह, ये कश्मीर का इतिहास है, कश्मीर का इतिहास। और कल्हण 12वीं शताब्दी, 8 से 800 साल पहले, कल्हण की राजतरंगिणी में हमें स्पष्ट रूप से इतिहास बोध पता चलता है, साफ साफ अच्छे से इतिहास बोध वह सही प्रकार से इतिहास लेखन यहां से शुरू, 12वीं शताब्दी से शुरू हो जा रहा है। हां, ये हम सही, ये हम एक्सेप्ट करते हैं, स्वीकार करते हैं कि गुप्त काल पुराणों में ज्यादातर चीजें मिथकीय हैं, लेकिन बाद में चल करके अच्छा खासा इंडियंस को हिस्ट्री राइटिंग का सेंस आया। तो ये कि भारतीयों को इतिहास से बोध नहीं है, इतिहास लिखना, ये सब पूरी तरह से सच बात नहीं है। ये जबरदस्ती हमें नीचा दिखाने के लिए इंपीरियलिस्ट हिस्ट्री राइटर्स ने, अंग्रेज इतिहासकार जब लिखते थे ना, तो उनका मुख्य उद्देश्य होता था भारतीयों को नीचा दिखाना। तो वो बायस्ड हिस्ट्री राइटिंग है, वो इंपीरियलिस्ट हिस्ट्री राइटिंग है, बायस्ड, एक तरफा। और ऐसे ही राष्ट्रवादी इतिहासकार आधुनिक काल के जब प्राचीन काल के विषय में लिखते हैं तो कई बार वो भी बायस्ड हो जाते हैं लिखते लिखते, क्योंकि राष्ट्रवादी भावना आती है और राष्ट्रवादी भावना में कई बार आदमी कुछ बुराइयों को छुपा ले जाता है और अच्छाइयों को ही लाइमलाइट में रहने देता है, ये होता है। कि तो वो भी सही, पूरी तरह से सही बात आपके सामने, हमारे सामने नहीं रखेंगे। साम्राज्यवादी इंपीरियलिस्ट हिस्ट्री राइटर्स, अंग्रेज वगैरह, वो भी एक तरफा लिखेंगे, एक तरफा परोसेंगे, हमें नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे। तो उनके प्रतिक्रिया में जब भारतीय लोग लिखेंगे तो बढ़ा चढ़ा करके अपने अतीत की बातों का महिमा मंडन करेंगे, वो भी ठीक नहीं होता कि महिमा मंडन जरूरत से ज्यादा कर देंगे तो घमंड का झूठा भाव पैदा होने लगता है मन में कि अरे वाह, हम ही हम, हमसे बड़ा तो दुनिया में कोई रहा ही नहीं है। तो ऐसे में तो आदमी का तरक्की का राह ही बंद होने लगेगा जब ये मान के बैठ जाएगा कि हमसे सुपीरियर, हमसे श्रेष्ठ तो दुनिया में कोई है ही नहीं है। तो ये भी घमंड का झूठा भाव पैदा करता है जरूरत से ज्यादा बढ़ा चढ़ा के लिखना। और एक पक्ष होता है कि हर चीज में आ, आर्थिक नजरिया लाना, हर चीज में आर्थिक नजरिया, कोई भी घटना घट रही आर्थिक नजरिया, कोई भी घटना घट रही आर्थिक नजरिया, वो भी एक पक्षीय हो जाता है। तो जब हम हम का मतलब इतिहासकार, जब इतिहासकार इतिहास का पुनर्निर्माण करते हैं और उस पर लेखन करते हैं तो वो अपने, उनके थोड़े बहुत दृष्टिकोण हावी होते हैं एक। तो हम क्या करते हैं ना, सिविल सर्विसेज में जब आप और हम हैं यूपीएससी एस्पायरेंट्स और हम, तो हम क्या करते हैं, तीनों दृष्टिकोण को अच्छे से समझ के एक बीच का संतुलित रास्ता पकड़ लेते हैं और वो संतुलित तरीके से हम इतिहास को समझने की कोशिश करते हैं।
तो आईएएस एस्पायरेंट्स में ये बड़ी खास बात है कि वो ये ध्यान रखें कि एक पक्षीय तरीके से जो इतिहास लेखन कर दिया गया है प्राचीन काल पर आधुनिक काल के इतिहासकारों के द्वारा, आंशिक रूप से वो सही, सही होता है। और हमें अगर पूरी बात सही पता करनी है तो हमें बड़े ही संतुलित तरीके से समझ करके निष्कर्ष निकालना होता है, बीच का रास्ता अपनाना। और वही हम लोग क्लासरूम प्रोग्राम्स में कर रहे होते हैं, या हम और आप जो अभी रूबरू हैं वो उसी अवधारणा पे चल रहे हैं कि हम किसी एक को फॉलो नहीं करेंगे, हम तीनों को समझ करके, समझ बूझ करके एक बीच का रास्ता निकाल लेंगे और सही दिशा में सही तरीके से इतिहास बोध, इतिहास को समझने की कोशिश की जाएगी। ठीक है, तो, अ, स्टूडेंट्स ये था एनसीईआरटी रामशरण शर्मा चैप्टर नंबर टू और चैप्टर नंबर थ्री एक साथ मर्ज किया हमने, क्योंकि ये आवश्यक था मर्ज करना और ज़्यादा बेहतर तरीके से हम इस तरीके से समझ सकते थे चैप्टर नंबर टू और थ्री को एक साथ रख करके। तो आज का कारवां यहीं समाप्त करते हैं, ठीक है, और फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग यहां से आगे एनसीईआरटी रामशरण शर्मा और चैप्टर नंबर फोर पे आ जाएंगे। और हम पढ़ते वक्त इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि नए-नए जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट हुए हैं वो भी हम इसमें अपने लेक्चर्स में इंक्लूड करें, क्योंकि पुरानी एनसीईआरटी है और दो हज़ार सात के पहले चलती थी, तब से गंगा नदी में, गंगा जी में बहुत पानी बह गया है, नए नए रिसर्च एंड डेवलपमेंट्स हो गए हैं, नई नई चीज़ें आती रहती हैं, नया उत्खनन होता है, नए निष्कर्ष आते हैं, कई बार पुराने निष्कर्ष फीके पड़ जाते हैं, रिजेक्ट हो जाते हैं। तो हमें इसको पढ़ते वक्त इन चीज़ों का ध्यान भी रखना पड़ेगा कि ऐसा ना हो कि सिर्फ rs sharma पढ़ते पढ़ने के चक्कर में हम पुरानी चीज़ें ही याद कर ले जाएं, पुरानी अवधारणा ही लिख के आ जाएं और हमारे मार्क्स कट जाएंगे। तो हमें इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है, हम ध्यान रखेंगे, ब-, ब-, बखूबी ध्यान रखेंगे। तो चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का ये सेशन अटेंड करने के लिए। संभव है, बिल्कुल संभव है, हम और आप साथ मिलकर के चलेंगे तो यूपीएससी क्रैक करना बिल्कुल संभव है, और हमारा तो बैच ही है संभव, तो संभव करके दिखाएंगे, अवश्य दिखाएंगे। तो चलिए अगले लेक्चर में मिलते हैं, इंतजार रहेगा आप लोगों का। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, thanks a lot.